नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में नज़र डालेंगे पीलीभीत शाहगढ़ सेक्शन पर, जो पीलीभीत के आउटर पे संडा पुल या सड़ा का जो पुल था उसका निर्माण पूरा हो चुका था और वहां पर ट्रैक बिछाया जाना बाकी था। लेकिन अब यहां पर पीलीभीत के आउटर पे ये जो सड़ा पुल था उसके ऊपर ट्रैक को बिछाने का काम पूरा कर लिया गया है इस दिशा में। और यहाँ पर भी जो मास्ट लगाने के काम थे, इधर सामने सड़ा पुल की दिशा है जिस डायरेक्शन में भी आप देख रहे हैं, बाएं हाथ पर मास्ट आएंगे पीलीभीत की दिशा में। जब आपकी ट्रेन चलेगी शाहगढ़ से आगे भविष्य में, तो उसमें यहाँ पर जो मास्ट आ रहे हैं, जो हमारा ओएचई का कार्य भी होना बाकी है, वो लेफ्ट हैंड साइड पर पड़ेंगे। इधर हमारे हो जाएगी देवरी की दिशा, माला स्टेशन की दिशा। और जैसे ही पीलीभीत का स्टॉपर अब हटेगा वहाँ पर, तो उसके बाद जो ट्रैक है लगभग वो जुड़ गया है। आप कह सकते हैं कि पीलीभीत से अब माला तक जो ट्रैक है वो लगभग पूरा हो गया है ट्रैक का कार्य। और अब जो छुटपुट कार्य हैं, कहीं-कहीं पर जो वेल्डिंग होनी है, जो जॉइंट्स हैं हमारे रेल्स में, वो अब कार्य बचा है, क्योंकि सड़ा पुल पर सबसे बाद में ट्रैक डाला गया था, सबसे बाद में वहाँ पर ट्रैक का कार्य हुआ है। बैलस्ट को फिल किया जा रहा है, इसकी झलक आपको दिखाएंगे हम आज के इस वीडियो में। और चैनल पर अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि कोई भी नया वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं वो आपसे मिस ना हो। और अगर संभव हो तो चैनल को ज्वाइन करके मेंबर बन जाइए। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो बैलस्ट है ट्रैक पे दोनों तरफ आपको दिख रहा होगा किस तेज़ी के साथ यहाँ पर बैलस्ट फिलिंग का काम अब चल रहा है। बीच में भी जो स्लीपर्स हैं हमारे कंक्रीट के, इसके अंदर बैलस्ट भरा जाएगा। और अभी ट्रैक्टर ट्रॉली की सहायता से इस बैलस्ट को यहाँ पर फिल करने का जो कार्य है वो चल रहा है। रेल बेड से आप देख सकते हैं जो ट्रैक है उसकी लेवल अब कितनी उठ गई है। और ये सड़ा पुल के नज़दीक अब हम लोग पहुंच गए हैं। जॉइंट यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लैंप्स लगे हुए हैं रेल्स में, जहाँ पर भी जोड़ आता है वहाँ पर वेल्डिंग की जाएगी भी। ये कार्य अभी इस दिशा में छुटपुट रह गए हैं। बाकी ट्रैक यहाँ पर आप पूरा देख सकते हैं, सामने हो जाएगा सड़ा पुल। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैलस्ट किस प्रकार से ऊपर तक फिल कर दिया गया है, ट्रैक काफ़ी ऊंचा हो गया है। और सड़ा पुल को क्रॉस करते हुए पीलीभीत तक अब जो ट्रैक है ये पूरा तैयार हो गया है हमारा ऑलमोस्ट। और इस पर अभी हाल ही में ट्रॉली से निरीक्षण भी किया था, जो हमारे आरवीएनएल के यहाँ पर अधिकारी लोग आए थे, तो उन्होंने निरीक्षण भी किया था। तो ये सड़ा पुल है, इसको बनने में काफ़ी समय लग गया यहाँ पर। और ये कार्य यहाँ पर पहले किए जा सकते थे, क्योंकि इस दिशा में कोई वन विभाग की एनओसी नहीं चाहिए थी, तो समय बहुत बचता। प्रोजेक्ट काफ़ी पहले ही ये लेट हो गया है। तो ये अब आप देख सकते हैं सड़ा पुल की ताज़ा तस्वीरें, ट्रैक किस प्रकार से ऊपर से जा रहा है। काफ़ी बीच में यहाँ पर गैप है, खलार जैसा। नीचे आप देख सकते हैं ट्रैक्टर ट्रॉली उसके पीछे आपको दिख रही होगी, यहाँ पर निरंतर बैलस्ट को लेकर के आ रही है और ट्रैक में बैलस्ट को अब जो गिट्टी है इसको फिल किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द फिर यहाँ पर लेबर लगेगी, इस बैलस्ट को खींचेगी और साथ में फिर यहाँ पर अभी ट्रैक पैकिंग मशीन का कार्य होना बाकी है जो कि माला में खड़ी हुई है। अब वहाँ से वो ट्रैक पैकिंग मशीन यहाँ आ सकती है आराम से, क्योंकि जहाँ तक ट्रैक पड़ गया था सड़ा पुल से पहले तक दियूरी की दिशा में, वहाँ तक टीपीएम ने कार्य किया है। उसके बाद अब यहाँ से आगे पीलीभीत की दिशा में ट्रैक पैकिंग मशीन, ये सड़ा पुल के ऊपर से अब हम लोग चल रहे हैं। अब आप देख सकते हैं ताज़ा तस्वीर सड़ा पुल की क्या है, किस प्रकार से दिखता है, किस प्रकार से यहाँ पर ट्रैक बिछा लिया गया है पूरा। इसमें बैलस्ट फिल किया जा रहा है। दोनों ही तरफ आप देख सकते हैं नीचे स्लैब्स यहाँ पर कंक्रीट के रखे गए हैं। पानी अधिक यहाँ पर नहीं है और फैक्ट्री का या आसपास का जो वेस्ट है या जो बरसात में यहाँ पर पानी निकलता है उसी की यहाँ पर निकासी है। लेकिन बीच में चूँकि जो एरिया है इस नाले का, उसमें गैप काफ़ी था, काफ़ी खलार था यहाँ पर डिप्रेशन, तो इसलिए ये थोड़ा पुल जो है बड़ा सा आपको दिख रहा है, लंबा काफ़ी बनाया गया है। लेंथ इस पुल की काफ़ी रही, लेकिन अब ये आखिरकार तैयार हो गया है पुल। सबसे बड़ी बाधा यही थी पीलीभीत से माला को जुड़ने में, तो ये पुल कंप्लीट हो गया है। दूसरा ब्रिज जो है माला स्टेशन के आगे संदई की दिशा में जंगल के अंदर, वो भी बहुत तेज़ी से वहाँ पर कार्य चल रहा है। और जो माला जंगल के अंदर है ट्रैक वेल्ड करने वाली जो मशीन है वो वहाँ पहुँच चुकी है। ट्रैक लगभग पुल से संदई की दिशा में पूरा वहाँ पर भी बिछा लिया गया है। रेल्स बांधने का काम हो रहा है संदई की दिशा में। ट्रैक जल्दी ही पूरा कंप्लीट हो जाएगा संदई तक। कोशिश की जा रही है दिसंबर में ही जो जंगल से संदई है वो पूरा ट्रैक कंप्लीट हो जाए, वेल्डिंग हो जाए और वहाँ पर भी फिर ट्रैक्टर ट्रॉली से बैलस्ट फिल करने का काम जो है वो किया जाएगा। और उसके बाद बस सिर्फ माला में जो पुल है वो रह जाएगा जैसे ही ब्रिज कंप्लीट होगा। उसके बाद माला स्टेशन से जो मुख्य ट्रैक हमारा पीलीभीत की दिशा से आ रहा है संदई वाले ट्रैक में वहाँ पर जुड़ जाएगा जो उस दिशा से ट्रैक आ रहा है। और पीलीभीत से शाहगढ़ तक का जो सेक्शन हमारा ये है N E R zone Izzatnagar मंडल में कंप्लीट हो जाएगा। सामने आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य होना है, तो उसके लिए फाउंडेशन मास्ट के लिए यहाँ पर पक्की पुल के नज़दीक जो बनाई गई है। अभी दो तीन फाउंडेशंस यहाँ पर बना करके उसमें मास्ट डाले जाएंगे पीलीभीत की दिशा में। सामने इधर का थोड़ा सा कार्य बचा है बस मास्ट का। मुझे लग रहा है कि दिसंबर तक पीलीभीत से माला तक के जो कार्य हैं सारे लगभग पूरे हो जाएंगे। ब्रैकेट्स वगैरह लगा ली जाएंगे। वायरिंग देखना होगा कि कब होती है, शायद सबसे लास्ट में वायरिंग की जाएगी एक ही बार में ओ एच ई वैन की सहायता से। अब आप ये देख सकते हैं इधर पीलीभीत की दिशा है, हम लोग पुल के दूसरे तरफ आ गए। यहाँ पर मास्ट देखिए इरेक्ट हो गए हैं 90 डिग्री पर, और जहाँ पर ब्रैकेट्स लगाए जाएंगे, क्लैंप्स लग गए हैं छोटे-छोटे। और नीचे यहाँ पर सड़ा पुल के नीचे दोनों तरफ किनारों पर जो पत्थर हैं बड़े-बड़े, उनको सेट किया जा रहा है ताकि जब पानी का बहाव हो तो नीचे किसी भी प्रकार से पुल को क्षति ना पहुंचे। और लेबर धीरे-धीरे यहाँ से अब जा रही है क्योंकि यहाँ पर पुल का कार्य ऑलमोस्ट पूरा हो गया है। काफ़ी ऊंचा पुल बनाया गया है ये। और ट्रैक अब आप देख सकते हैं पूरा फाइनली सेट हो गया है। इसकी ताज़ा झलक हम आपको दिखा दे रहे हैं TRAINS AND TRAVEL पर। तो पीलीभीत से शाहगढ़ सेक्शन में अब जो कार्य है सिर्फ जंगल के अंदर का बचा है, बाकी ट्रैक वर्क माला पुल को छोड़ करके ट्रैक पूरा सेट हो गया है। और संदई में नहर की दिशा में वहाँ पर भी ट्रैक को जल्दी ही लिंक कर लिया जाएगा। कार्य तेज़ी से चल रहे हैं। दिसंबर में आप मान के चलिए कि ट्रैक वर्क ऑलमोस्ट पूरा हो जाएगा। सिर्फ खाली माला का जो पुल है उसमें जो भी समय लगेगा वही एक ब्रिज बाकी रह गया है। और बाकी में अब आप देख सकते हैं जो ट्रैक की स्थिति है, ब्रॉडगेज लाइन हमारी अमान परिवर्तन के बाद कितनी बढ़िया यहाँ पर लग रही है। नया ट्रैक बिछ गया है बिल्कुल। और अब जल्दी ही वर्ष 2024 में होली तक उम्मीद कर रहे हैं कि आपको पीलीभीत जंक्शन से उद्घाटन हो जाएगा। शायद चुनाव की जब तक घोषणा हो, आचार संहिता लगे, उससे पहले पहले कोशिश है पीलीभीत जंक्शन से रेलगाड़ी को हरी झंडी दिखा करके रवाना किया जाए। ये सेक्शन खुल जाएगा, जिसके बाद सीतापुर, लखीमपुर, गोला, मैलानी होते हुए पीलीभीत की दिशा में लंबी दूरी की रेलगाड़ियां लखनऊ जंक्शन से या ऐशबाग जंक्शन से चलाई जा सकेंगी। एनईआर का पूरा अपना सेक्शन तैयार हो जाएगा। नंबर ऑफ़ TRAINS भी सुनने में आ रहा है कि 6 से 10 TRAINS लगभग बढ़ जाएंगी। सामने आप देख सकते हैं अब ट्रैक्टर ट्रॉली जो बैलस्ट बराबर ला रही है, किस प्रकार से यहाँ पर देखिए बैलस्ट फिल किया जा रहा है, इसकी झलक देखिए। ये कार्य आपको हम दिखा रहे हैं किस प्रकार से देखिए ट्रैक्टर ट्रॉली पीछे जा रही है और यहाँ पर साथ में लड़के लगे हुए हैं जो कि बैलस्ट को बराबर ट्रैक पर डालते जा रहे हैं। स्लीपर्स के बीच में बैलस्ट पड़ रहा है। इसके बाद जब बैलस्ट पड़ जाता है तो वो ट्रैक पैकिंग मशीन आएगी, वो अपना कार्य शुरू करेगी, जो कि माला स्टेशन पर एक नंबर प्लेटफॉर्म पर खड़ी है। तो अब वहाँ से पीलीभीत तक उसको आने में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि सड़ा का पुल जो है, संडा पुल तैयार हो गया है ट्रैक वहाँ पर। ये बैलस्ट जैसे ही पड़ जाएगा उसके बाद मुझे लग रहा है कि जल्दी ही जब ट्रैक वेल्ड हो जाएगा तो पीलीभीत की दिशा से वैगन ट्रेन भी डालनी चाहिए। जब एक बार टीपीएम हमारी चल जाएगी, ट्रैक पैकिंग मशीन सामने की दिशा से आप देख सकते हैं रिवर्स में फिर आ रही है बैलस्ट को लेकर के, निरंतर बैलस्ट को लेकर के ट्रॉली से आ रहे हैं। ये पीलीभीत की दिशा से देखिए आ रही है, बाएं हाथ पर मास्ट आएंगे यहाँ पर। तो बैलस्ट डालने का काम तेज़ी से चल रहा है, ट्रैक को फाइनल किया जा रहा है जल्दी जल्दी। दबाव काफ़ी है, आप समझ सकते हैं इस प्रोजेक्ट के ऊपर अब।
ये देखिए कितना बैलस्ट भरा हुआ है और ये सड़ा पुल की दिशा में, पीछे की दिशा में जा रही है बैलस्ट को लेकर के। तो उम्मीद है जल्दी ही अब ट्रैक पैकिंग मशीन यहाँ पर चलेगी और उसके बाद पीलीभीत की दिशा से माला स्टेशन तक लगभग मुझे लगता है तीन, दो या तीन वैगन ट्रेन जो बैलस्ट है वो और इस पर पड़ेगा, वैगन ट्रेन चलेगी। उसके बाद फिर टैंपिंग मशीन चलेगी हमारी बड़ी वाली, वो ट्रैक को सेट करती है, जिसके बाद ओ की सहायता से यहाँ पर तार लगाने का काम मुझे लगता है किया जाएगा।